Welcome to my YouTube channel. Channel को सब्सक्राइब करें ताकि आपको न्यू मूवीज़ और सीरीज़ के रिव्यू मिलते रहें। No time to die James Bond franchise की लास्ट मूवी। जैसा कि हम सभी जानते हैं, daniel craig की James Bond कैरेक्टर सबसे ज़्यादा फेमस है। मूवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और कैसे मूवी में ending में इस कैरेक्टर को काफ़ी अच्छी तरह से फिनिश किया गया है, जो आपको भी ज़रूर पसंद आएगा। मूवी में daniel craig के एक्शंस और उनके स्टंट्स बड़े कमाल के हैं। कैरी फुकुनागा ने मूवी को काफ़ी अच्छी तरह से डायरेक्ट किया है। आपको इस मूवी की ending कितनी ज़्यादा इफेक्टिव लगी, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मूवी में काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजेस थे। मूवी में अब दो डबल ओ सेवन एजेंट्स थे। मूवी में और भी कैरेक्टर्स हैं जिन्होंने इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाया है, जैसे रमी मलिक जो विलन का रोल कर रहे हैं। इस मूवी में भी आपको कुछ नया देखने को मिलेगा, ऐसा एक न्यू गैजेट जो सबकी सोच से परे है। James Bond कैरेक्टर को ख़त्म करने से पहले उन्होंने बॉन्ड को हर एक कैरेक्टर से इंटरेक्ट करवाया है। मूवी काफ़ी ज़्यादा फोकस थी, जिसमें हर एक कैरेक्टर को परफेक्ट सीन दिया गया है। इस वजह से यह मूवी James Bond कैरेक्टर की परफेक्ट ending है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। Welcome to my YouTube channel. Channel को सब्सक्राइब करें ताकि आपको न्यू मूवीज़ और सीरीज़ के रिव्यू मिलते रहें। No time to die James Bond franchise की।